सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप Realme 11 Pro Plus 5G में
touch vibration off कैसे करेंगे। जैसे फ्रेंड्स आप अपने फ़ोन की स्क्रीन पे जब टच करते हैं तो फ्रेंड्स आपका फ़ोन वाइब्रेट होता है। तो मैं आपको बताऊं कि आप किस तरीके से इस, इस सेटिंग को ऑफ कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर देगा सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देगा ताकि आने वाले इसी तरीके की और इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा।
सो फ्रेंड चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको सेटिंग में आना है। सो फ्रेंड्स सेटिंग पे क्लिक करते हैं। इस पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पे आपको हैप्टिक एंड टून्स पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम हैप्टिक्स का। सो फ्रेंड्स ये हमारा टच वाइब्रेशन सेटिंग। अगर आप इस सेटिंग को डिसेबल या फिर ऑफ कर देंगे और फ्रेंड्स आप अपनी फ़ोन की स्क्रीन पर टच करेंगे तो आपका फ़ोन वाइब्रेट नहीं होगा। सो फ्रेंड्स मैं सेटिंग को डिसेबल कर देता हूँ। इस सेटिंग को ऑफ करने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सो फ्रेंड्स मैं सेटिंग को डिसेबल कर देता हूँ। इसको डिसेबल करने के बाद आप अपनी फ़ोन की स्क्रीन पर टच करेंगे तो फ्रेंड्स आपका फ़ोन वाइब्रेट नहीं होगा। सो फ्रेंड्स इस तरीके से आप Realme 11 Pro Plus 5G में टच वाइब्रेशन सेटिंग को ऑफ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी हिडन सेटिंग थी। इस वीडियो के लिए एक लाइक बनता है। और आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए bye bye, tata, thank you.